दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी 6 ऐसी चीजे जो अगर आप दुबारा गर्म करके खाते हैं तो वो आपकी सेहत पर पढ़ सकती है भारी तो चलिए जानते हैं कौन सी है वो 6 चीजे बने हुए खाने को दुबारा गर्म करके खाना एक आम बात है और लगबग हर घर में ऐसा होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा करना आपको कैंसर जैसी बिमारी का शिकार भी बना सकता है हम सबी के घरों में ऐसा होता है कि हम एक वक्त के खाने को दूसरे वक्त गरम करके खा लेते हैं लेकिन आपको ये जानकर हरानी हो सकती है कि हर खाने को गरम नहीं करना चाहिए खाने पीने की कुछ ऐसी चीजे भी होती है जिने गरम करने से वो स्वास्ते के लिए नुकसाताया हो सकती है कई बार इससे कैंसर होने का खत्रा भी बढ़ जाता है कुछ चीजे ऐसी होती है जिने गरम करने पर उनमें मौजूद प्रोटीन खातम हो जाता है और उसमें मौजूद कुछ तद कैंसर के कान्थ नहीं खाना चलिए चिकन को दोबारा गरम करके खाना हानिकारण हो सकता है तो दोबारा गरम करने के बाद इसमें मौजूद प्रोटीन कंपोजीशन जिससे पाचन संबंदी समस्याई हो सकती है 2. आलू. आलू स्वास्तेवर्दक होते हैं लेकिन अगर इन्हें बना कर भूत अधी देर तक रख दिया जाए तो इनमें मौजूद पौश्यक दर्त्व समाप्थ हो जाते हैं. इसे दोबारा गरम करके खाने से पांचन क्रिया बन नकरात्मक असर होता है. 3. चुकुंदर. चुकुंदर को कभी भी दोबारा गरम करके नहीं खाना चाहिए. ऐसा करने से इसमें मौजूद नाइट्रेट समाप्थ हो जाता है. अगर चुकुंदर जादा बन भी गया है तो इसे फ्रेज में रख दें. और अगली बार खाने से कुछ घंटे पहले इसे भार निकाल कर रख दें. और बिना गरम कर ही आप इसे खा सकते हैं. नमबर 4. मश्रूम. आपको ऐसी कोशिश करनी चाहिए कि मश्रूम आप हमेशा फ्रेश खाएं. ये प्रोटीन का खसाना होता है. लेकिन दोबारा गरम करके खाने से इसके प्रोटीन का कॉम्पोजीशन बदल जाता है. और ये आपकी सीहत के लिए आने कारण भी हो सकता है. नमबर 5. अंडा. अंडे को दोबारा गरम करके खाना हमेशा नुकसादे होता है. क्योंकि अंडे में मौजूद प्रोटीन, फाइबर दोबारा गरम करने के बाद खतम हो जाते हैं. नमबर 6. पालक. प पालक को दोबारा गरम करके खाना कैंसर का कारण भी हो सकता है. इससे कैंसर होने का खत्रा बढ़ जाता है. इसमें मौजूद नाइट्रेट दोबारा गरम करने के बाद कुछ ऐसे तत्वों में बदल जाते हैं जिससे कैंसर का खत्रा बढ़ जाता है. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जानी 6 ऐसी चीजे जो हमें दुबारा गरब करके नहीं खानी चाहिए। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट सरूर करें। और हमारे चानल आज ही सब्सक्राइब करनीजिए।